Hello friends, welcome to MRK study. देखिए, एक वैकेंसी आउट हुई है, सिक्योरिटी प्रिंटिंग प्रेस हैदराबाद की वैकेंसी है। जूनियर टेक्नीशियन की पोस्ट है और भी बहुत सारी सुपरवाइज़र की पोस्ट भी है इसमें। पोस्ट जो है वो 95 पोस्ट है। डिप्लोमा बी बी टेक जो ग्रेजुएशन करे हुए हैं, ITI वाले भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी इसमें इक्कीस हज़ार पाँच सौ चालीस से लेकर सत्तर सतहत्तर हज़ार पाँच सौ तक सैलरी रहेगी इसमें। लास्ट डेट इसकी रहेगी पंद्रह चार दो हज़ार चौबीस। तो फुल नोटिफिकेशन देख लेते हैं। तो इससे पहले आपको क्या करना है, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लेना, जिससे कि आपको एक नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। जो भी DIPLOMA DEGREE वाले हैं, ITI वाले हैं, उसकी वैकेंसी आपको इस चैनल पर मिलती रहती है। फुल नोटिफिकेशन देखते हैं अब। देखिए भाई, सिक्योरिटी प्रिंटिंग प्रेस है, a unit of security printing minting corporation of India limited. यहाँ पे हम बात करें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की कंपनी है ये, ठीक है। और यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट नंबर आपको याद होना चाहिए, आ, पता होना चाहिए, zero one two thousand twenty four का एडवर्टाइजमेंट नंबर है और पंद्रह तारीख को ये नोटिफिकेशन निकला हुआ था। यहाँ पे हम बात करेंगे, देखिए सुपरवाइज़र प्रिंटिंग दो वैकेंसी है और यहाँ पे टेक्निकल कंट्रोल सुपरवाइजर का टेक्निकल कंट्रोल एस वन में है पाँच वैकेंसी, जो कि सत्ताईस हज़ार छः सौ सैलरी आपको मिलेगी। ये आपको वैकेंसी डिवाइड कर दी गई है, ठीक है। ऐसे जूनियर ऑफिसर असिस्टेंट बारह वैकेंसी है यहाँ पे। Junior technician printing control sixty eight vacancy है। जूनियर टेक्नीशियन फिटर तीन वैकेंसी है यहाँ पे और जूनियर टेक्नीशियन वेल्डर एक वैकेंसी है यहाँ पे और जूनियर टेक्नीशियन इलेक्ट्रॉनिक्स इंस्ट्रूमेंटेशन की वैकेंसी तीन वैकेंसी है, ठीक है। टोटल वैकेंसी ये है। अब आगे देखते हैं, आगे हम यहाँ पे जो मेन मेन चीज़ें हैं वो हम देखने वाले हैं। देखिए एलिजिबिलिटी हम देख लेंगे, यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होगा। यहाँ पे देखिए सुपरवाइज़र जो T O printing S one level की जो पोस्ट है, इसमें देखो फर्स्ट क्लास आपका डिप्लोमा होना चाहिए प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी से, ठीक है। और फर्स्ट क्लास आपके पास अगर B B tech B E B S C engineering in printing technology अगर से है अगर, ठीक है, आ, तो आप इससे भर सकते हो फॉर्म को। अठारह से तीस आपकी एज रहेगी, ठीक है, अठारह से तीस रहेगी। जो भी छूट आपको दी जाएगी वो एस सी एस टी में आपको पता है। सुपरवाइजर टेक, टेक्निकल कंट्रोल की वैकेंसी है यहाँ पे, first class full time diploma in printing mechanical electrical electronics and computer science information technology from recognise university. देखिए यहाँ पे सुपरवाइजर टेक्निकल कंट्रोल में देखो आपको डिप्लोमा अगर आपने किया है, प्रिंटिंग से किया हो या फिर मैकेनिकल से किया हो या फिर इलेक्ट्रिकल से किया हो या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स से किया हो या कंप्यूटर साइंस से किया हो, तो आप इसमें फॉर्म को भर सकते हो। और बी और आपके ऊपर बी टेक और बी बी एस सी है, ठीक है, इंजीनियरिंग में आपके पास है, ठीक है, ये आपके पास ब्रांच होनी चाहिए मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल, तो आप इसमें भर सकते हो। अठारह से तीस इसकी भी एज रहेगी।
जूनियर टेक्नीशियन प्रिंटिंग कंट्रोल में देखिए डब्ल्यू वन लेवल में फुल टाइम आपके पास अगर ITI है एन सी बी टी से हो चाहे एस सी बी टी से हो, प्रिंटिंग ट्रेड होनी चाहिए आपके पास, ये कह रहा है, तो आप इसमें भर सकते हो, ठीक है। और आप जैसे ऑफसेट मशीन लेटर है, press machine minder offset printing है, ये आपकी जो ट्रेडिंग जो है, मतलब जो ट्रेड है वो इसमें होनी चाहिए, ठीक है। अठारह से पच्चीस एज रहेगी। और जूनियर टेक्नीशियन अगर फिटर से आपने किया है तो फुल टाइम ITI आपका पास फिटर होना चाहिए, एन सी बी टी से या फिर एस सी बी टी से होना चाहिए। अठारह से पच्चीस एज रहेगी यहाँ पे, ठीक है। इसके बाद देखते हैं जूनियर टेक्नीशियन वेल्डर, वेल्डर में आपको वेल्डर की आपके पास ITI होना चाहिए सोलह सौ। यहाँ पे जो आपकी एज रहने वाली अठारह से पच्चीस रहने वाली है, अगर एस सी के हैं तो पाँच साल छूट मिल जाएगी, ओ बी सी है तो तीन साल की छूट मिल जाएगी, ठीक है। जूनियर टेक्नीशियन इलेक्ट्रॉनिक्स स्पेशली दे रखा है इंस्ट्रूमेशन में, तो आपके पास ITI सर्टिफिकेट होना चाहिए, ठीक है, एन सी बी टी और इलेक्ट्रॉनिक्स से या फिर इंस्ट्रूमेशन से। इसके बाद हम बात करेंगे यहाँ पे supervisor O L R M A one level post है, मास्टर डिग्री आपके पास अगर है तो इसमें भर सकते हो। हिंदी और English with Hindi English Hindi subject graduation होना चाहिए आपके पास। एंड वन ईयर एक्सपीरियंस मांगा हुआ translation for Hindi to English and vice versa, ठीक है। नॉलेज ऑफ संस्कृत होना चाहिए, तो इस तरीके से दे रखा है उन्होंने, तो अठारह से तीस इसकी एज मांगी हुई है यहाँ पे, ठीक है। Junior officer assistant B three में ग्रेजुएशन आपके पास होना चाहिए, पचपन परसेंट मार्क्स होना चाहिए, कंप्यूटर साइंस कंप्यूटर की नॉलेज होना चाहिए, टाइपिंग आपके पास चालीस वर्ड पर मिनट हिंदी और तीस इंग्लिश होना चाहिए, हिंदी तीस और इंग्लिश चालीस, अठारह से अट्ठाईस साल की एज इसमें है, ठीक है। ऐसा ही यहाँ पे फायरमैन की एक वैकेंसी है, टेंथ क्लास अगर आप, आपके पास टेंथ है तो इसमें फॉर्म भर सकते हो आप। सर्टिफिकेट आपका फायरमैन ट्रेनिंग होना चाहिए आपके पास, कोई सर्टिफिकेट अगर आपके पास है अगर फायर ट्रेनिंग का, तो आप इसमें फॉर्म भर सकते हो, तभी आप एप्लीकेबल होगे, ठीक है। इम्पोर्टेंट नोट और ई डब्ल्यू एस आप पढ़ लेना। एलिजिबिलिटी, एलिजिबिलिटी, एलिजिबिलिटी में कोई ज़रूरत नहीं है, पाकिस्तान पाकिस्तान का नहीं होना चाहिए, बाकी सिटीजन ऑफ इंडिया होना चाहिए, ए सब्जेक्ट ऑफ नेपाल और भूटान चल जाएगा, इस तरीके से होना चाहिए। हाँ, यहाँ पे हम बात करेंगे, आ, आगे देखते हैं, इम्पोर्टेंट डेट्स देख लेते हैं एक बारी कि ये, ये आपको पंद्रह तारीख से निकला था और पंद्रह चार तक आपकी वो रहेगा लास्ट डेट, ठीक है, क्लोजिंग डेट रहेगी, तो भर लेना फॉर्म को जो भी लोग भरना चाहते हैं वो। और टेंटेटिव डेट ऑफ एग्जामिनेशन जो होगा आपका लगभग मई और जून में हो जाने वाला है एग्जामिनेशन, ठीक है। एज रिलैक्सेशन आपको सामने देख सकते हो, एस सी एस टी में पाँच साल की छूट होगी और O B C, O B C में तीन साल की छूट होगी और डिसेबिलिटी अगर पर्सन है तो दस साल की छूट होने वाली है, ठीक है। इस तरीके से छूटें हैं, एज रिलैक्सेशन बोलते हैं इसको। बाकी एग्जामिनेशन जो फीस है वो छः सौ रुपये मांगी है इन्होंने unreserved E W S O B C में, और एस सी एस टी और पी डब्ल्यू डी में दो सौ रुपये फ़ीस मांगी है, एग्जामिनेशन फ़ीस। उसके बाद देखते हैं हम यहाँ पे बॉन्ड जो है, बॉन्ड भी उन्होंने मांगा हुआ है, तो तीन साल का लगभग लगभग कह रहा है कि थ्री ईयर का आपको आपको बॉन्ड भरना पड़ेगा यहाँ पे, जैसे आप जॉब छोड़ देते हैं बहुत सारे लोग, तो ऐसा नहीं होने वाला है। तो बॉन्ड भी उनका देख लेना जो भी है आगे क्या होने वाला है। सिलेक्शन प्रोसीजर, सिलेक्शन प्रोसीजर में देखिए जनरल यहाँ पे क्या है, selection will be post of done through the online examination होगा, will be objective type. अगर सुपरवाइजर टी यू प्रिंटिंग में देख लीजिए, ये आपके पास सिलेबस है, ठीक है। जनरल अवेयरनेस इंग्लिश आएगी, न्यूमेरिकल आएगा, रीजनिंग आएगी, और पार्ट बी में जो आएगा, पार्ट ए पार्ट बी में होने वाला है, पार्ट बी में आएगा वो टेक्निकल सब्जेक्ट आएगा जो कि साठ नंबर का, कुछ साठ क्वेश्चन होंगे, ठीक है, और नब्बे मार्क्स के होंगे, तो टोटल मार्क्स एक सौ बीस का होने वाला है, ठीक है। इस तरीके से दिया है। जूनियर टेक्नीशियन, टेक्नीशियन का देखिए, फिटर वेल्डर इलेक्ट्रॉनिक्स में देखिए पार्ट ए होगा और पार्ट बी होगा, ठीक है। जनरल अवेयरनेस, अर्थमेटिक जो मैथमेटिक्स है, इंग्लिश आएगी, जनरल इंटेलिजेंट आएगी, ये आपका साठ मिनट का होगा एग्जामिनेशन, और पंद्रह पंद्रह नंबर के होंगे और साठ क्वेश्चन, मतलब साठ इसमें और साठ इसमें, एक सौ बीस क्वेश्चन आपके होने वाले हैं, ठीक है। अब यहाँ देखिए, यहाँ पे सुपरवाइजर की जो पोस्ट है, यहाँ पे जनरल अवेयरनेस आएगा बीस नंबर का, कंप्यूटर साइंस भी होगी इसके अंदर, ठीक है। जनरल इंग्लिश आएगी वो बीस नंबर की आएगी, और जनरल हिंदी जो आएगी वो बीस नंबर की आएगी। टेस्ट डोमेन नॉलेज और including Hindi to English and vice versa, ये आपका लगभग रहेगा साठ नंबर का, ठीक है। तो एक सौ बीस नंबर का यहाँ पे एग्जामिनेशन आपका होने वाला है, ठीक है। इस तरीके से आप देख सकते हो, पूरा नोटिफिकेशन मैंने आपको बता दिया है। There is a no negative marking, कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी, ठीक है। ये पॉइंट आपको मिल गया है, अच्छी बात है। और आगे देखते हैं, इस फॉर्म को आप भर लेना, ठीक है। अप्लाई का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देता हूँ हर बारी, जैसा कि, और वहाँ पे जाके डायरेक्टली आप भर सकते हो फॉर्म को, ठीक है। बहुत सारी चीज़ें मांगी होगी, फोटोग्राफ है, सिग्नेचर है, लेफ्ट थंब इंप्रेशन है, और आपका फ़ोटो फाइल टाइप हो, साइज़ होना चाहिए, आपका फाइल साइज़ होना चाहिए, hand written declaration of with white paper black होना चाहिए। इस तरीके से बहुत सारी चीज़ें मांगी हुई हैं, ठीक है। पेमेंट ऑनलाइन होगा आपका, ठीक है। ये सारी चीज़ें होने वाली हैं। बाकी हैंड रिटन डिक्लेरेशन आप एक, एक बार देख लेना, ये सारे किस तरीके से दे रखा है उन्होंने। और बाकी देखते हैं, सावधानी पूर्वक भरना फॉर्म को, क्योंकि ये या तो किसी से भरवा लेना अगर समझ में नहीं आ रहा हो तो, ठीक है। बाकी इन्होंने सिलेबस दे रखा है, तो पीडीएफ मैं आपको दे दूंगा, पूरा सिलेबस दे रखा है इन्होंने, सारा पूरा सिलेबस दे रखा है इसके अंदर, ठीक है। क्या क्या आपको पेपर में आने वाला है सब कुछ दे रखा है। तो I hope चीज़ें क्लियर हुई होंगी, और लाइक करना वीडियो को। ये पीडीएफ आपको मिल जाएगी टेलीग्राम पे। टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है और व्हाट्सअप का भी लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ पे आप किसी पीडीएफ मिल जाएगी। पीडीएफ को डाउनलोड कर लेना और पढ़ लेना एक बार अच्छे से, जिससे क्या है कि बहुत सारी चीज़ें छूट जाती हैं। छूटने का मतलब जो मेन मेन चीज़ें मैंने आपको बता दी हैं, और बाकी जो कुछ रह गया हो मान लो तो वो आप देख सकते हो, ठीक है। कुछ बहुत सारी पीडीएफ्स है, इसमें बहुत कुछ लिखा हुआ है, तो एक बार पढ़ सकते हो। चलिए चलिए thank you for watching this video. Subscribe करना, लाइक करना वीडियो को।